पतरातू सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में आउटसोर्सिंग सुरक्षा गार्ड में तैनात कैलाश कुमार, अमित कुमार, संजय साव, कामेश्वर प्रजापति, सोहरलाल बेदिया, विकास कुमार को कार्यमुक्त करने का आदेश दिया गया है। यह आदेश सिविल सर्जन के कार्यालय से प्रखंड चिकित्सा पदाधिकारी के माध्यम से दी गई। अब सीएचसी में आउटसोर्सिंग सुरक्षा गार्डों की जगह गृह रक्षकों को रखा जाएगा। तैनात आउटसोर्सिंग सुरक्षा गार्ड के कर्मियों ने बताया कि हम लोग करीब 15 साल से योगदान दे रहे हैं। कोरोना काल में भी हम लोगों ने बढ़ चढ़ कर योगदान दिया, मगर हमें अब हटा दिया जा रहा है। अब परिवार वालों के लिए रोजी रोटी का सवाल उठ खड़ा हुआ है तथा आउटसोर्सिंग सुरक्षा गार्डों ने सरकार और अधिकारियों से विनती करते हुए मांग की है कि हम लोगों को हटाया ना जाए। अब हम लोग कहाँ जाएंगे? आखिर हमारा कसूर क्या है? क्या हमारा यही कसूर है कि हम लोगों ने पूरे कोरोना काल में पूरे ईमानदारी पूर्वक तन मन के साथ समाज और देश की सेवा की है और बदले में हमारी सरकार हमें इसका यह इनाम दे रही है कि अब हमें नौकरी से हटा दिया जा रहा है। अगर हाल यही रहा तो हम कहाँ जाएंगे और क्या करेंगे? हमारी फरियाद कौन सुनेगा? हम अपने परिवार का पालन पोषण कैसे करेंगे? इस विषय में सरकार को भी गंभीरता से सोचना चाहिए कि एक परिवार या एक व्यक्ति जो निरंतर कई वर्षों से लगातार समाज और सरकार की सेवा करते आ रहे हैं, बिना कोई कारण बताए नौकरी से हटाया जा रहा है, तो ये लोग कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे? ऐसे मजबूर है ये। उनके पास नौकरी नहीं होगी, जीविका को उपार्जन कोई साधन नहीं होगा तो वह क्या करेंगे? फिर ऐसे में कहीं ना कहीं हमारी सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि उनका भी संज्ञान लेते हुए उनको कोई उचित स्थान देते हुए रोजगार की व्यवस्था की जाए। पतरातू से विकास पाठक की रिपोर्ट।
पतरातू CHC में हम लोग 8 साल से काम कर रहे हैं सुरक्षाकर्मी के द्वारा आउटसोर्सिंग के तहत से। आज हम लोगों को 2 सालों से महामारी कोरोना में काम करते हुए बिना थके हुए हम लोग अपना योगदान दिए हैं। इस तरह से अचानक लेटर निकाल दिया गया है, जबकि हम लोगों को अचानक बैठाने का सूचना दे दिया है। इसके चलते से हम लोगों को आर्थिक स्थिति बहुत खराब हो गई है। अपना और अपना परिवार के बाल बच्चे के द्वारा ही बहुत ही दुख की बात हो गई है। इस लेटर में हम लोग अब क्या करें नहीं करें।